नमस्कार दोस्तों, crime tak में आप सबका स्वागत है। मैं हूं Supratim बनर्जी। आज की कहानी देश की आर्थिक राजधानी मुंबई से है, बल्कि मुंबई के पास नवी मुंबई से है। नवी मुंबई में एक लोकेलिटी है पनवेल कोर्ट। इसी पनवेल कोर्ट इलाके में एक आदमी रहा करता था जिसका नाम था मोहम्मद असलम हशमत। मोहम्मद असलम हशमत एक फैब्रिकेटर का काम करने वाला आदमी था, यानी मुंबई में रहकर फैब्रिकेशन का काम करता था और मूल रूप से उत्तर प्रदेश का रहने वाला था। इस साल आपको याद होगा 28 जून को बकरीद का त्यौहार था और बकरीद के मौके पर उसने अपने घर जाने की प्लानिंग की थी। 28 तारीख को उसे उत्तर प्रदेश में अपने घर में होना था, लेकिन 27 तक वो अपने सफ़र की शुरुआत नहीं कर सका था। जो भी उसके मसले होंगे या काम होगा मुंबई में, उसकी वजह से वो 27 तारीख तक, 27 जून तक अपनी जर्नी शुरू नहीं कर सका था। 27 जून को उसने अपनी बीवी से बात की थी मोबाइल फ़ोन पर, एक व्हाट्सएप कॉल किया था उसकी बीवी ने और हशमत के साथ उसकी बीवी की बातचीत हुई। उसकी बीवी उत्तर प्रदेश में थी। हशमत ने उसे कहा कि वो अगले दिन यानी बकरीद के रोज़ सुबह जो है फ़्लाइट लेकर यूपी आएगा और जल्द से जल्द घर पहुंच जाएगा। वीडियो कॉल पर यह बातचीत 27 जून की रात को हुई थी और इस बातचीत के बाद इत्तेफाक से हशमत का मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ हो गया और फ़ोन कुछ ऐसे स्विच ऑफ हुआ कि फिर स्विच ऑन हुआ ही नहीं और घर वाले परेशान हो गए। हशमत से बात करते रहे, बकरीद का त्यौहार आकर निकल गया, लेकिन किसी को हशमत के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल रही थी। तो फिर उत्तर प्रदेश में जब परिवार वालों की चिंता बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो फिर उन्होंने मुंबई में रहने वाले अपने एक और रिश्तेदार को फ़ोन किया। हशमत की बीवी ने अपने देवर को फ़ोन किया जो नेरुल इलाके में मुंबई के रहा करता था और उसने ये बताया कि एक बार जाकर हशमत के घर जाकर कम से कम वो पता करे कि वो कहाँ पर है, क्योंकि उसका मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ हो गया है, बकरीद का त्यौहार आकर निकल गया और वो आया नहीं, ना तो उसका फ़ोन ऑन हो रहा है, बात नहीं हो पा रही है, हम सारे लोग बहुत परेशान हैं। तो जब ये बात नेरुल के रहने वाले उस रिश्तेदार को पता चली तो वो सबसे पहले हशमत के घर पहुंचा, पनवेल कोर्ट इलाके में जो भी उसका फ्लैट था, आशियाना सोसाइटी में रहता था वो। लेकिन वहाँ जब हशमत नहीं मिला, जब उसने देखा कि घर में ताला लगा हुआ है, तो फिर वो सीधे पहुंचा पुलिस के पास और पनवेल सिटी पुलिस में उसने हशमत की गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखवा दी। रिपोर्ट लिखवाने के साथ ही उस रिश्तेदार ने पुलिस को यह भी बताया कि हशमत की आखिरी बार उसकी बीवी से मोबाइल फ़ोन पर वीडियो कॉल के ज़रिए बातचीत हुई थी और ये बातचीत हुई थी 27 तारीख की शाम को या 27 तारीख की रात को। इसके बाद पुलिस जो है इस मामले की तफ्तीश शुरू करती है और इसी कड़ी में वो सबसे पहले हशमत की बीवी से बात करती है। हशमत की पत्नी से पूछताछ करने पर वो महिला बताती है कि हाँ, मेरे शौहर से मेरी बातचीत हुई थी और जब मेरी बातचीत हुई थी वो अपने किसी दोस्त शफीक नाम के किसी दोस्त के वर्कशॉप पर थे और वो कह रहे थे कि यहाँ से वो कुछ देर बाद निकलेंगे और कल सुबह यानी 28 जून की सुबह को वो फ्लाइट लेकर घर आ जाएंगे। अब ये बात जब पुलिस को पता चली तो पुलिस को लगा कि शफीक वो आखिरी आदमी है मुंबई में जिसने हशमत को आखिरी बार देखा था सही सलामत, क्योंकि इसके बाद हशमत जो है वो गायब हो गया। तो इसीलिए पुलिस ने शफीक से पूछताछ करने का फैसला किया। शफीक का पूरा नाम शफीक अली हैदर है। इत्तेफाक से यह भी उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर का रहने वाला है और शफीक और हशमत की बहुत अच्छी दोस्ती भी थी और शफीक भी उसी पेशे में था जिस पेशे में हशमत था, यानी वो भी फैब्रिकेटर के तौर पर मुंबई में काम किया करता था, इसीलिए उसका अपना वर्कशॉप भी था। तो हशमत शफीक से मिलने गया था। अब शफीक को पुलिस ने बुलाया और पुलिस ने पूछताछ की, उससे कहा कि भाई हशमत तुम्हारे पास आखिरी बार आया था 27 तारीख की रात को और उसके बाद फिर वो लापता हो गया है, उसके घर वालों ने गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखवाई है, अगर तुम्हें कुछ जानकारी हो, कुछ पता हो तो बताओ। शफीक ने कहा कि नहीं, मुझे तो कुछ भी नहीं पता, मैं तो बल्कि बकरीद की तैयारियों में लगा हुआ था, जल्दबाजी में था। उस रोज़ शाम को वो आया और फिर हम दोनों की बातचीत हुई, फिर वो मेरे वर्कशॉप से चला गया। अब जब ये बात शफीक ने कही तो एक तरह से पुलिस के लिए तफ्तीश का रास्ता बंद हो गया। पुलिस को समझ में नहीं आ रहा था कि फिर ये हशमत गया कहाँ, क्योंकि जब जिससे वो आखिरी बार मिला, जब वो मना कर रहा था तो जाहिर है पुलिस के लिए थोड़ी मुश्किल या थोड़ी चुनौती तो खड़ी हो ही गई थी। अब पुलिस दिमाग लगाने लगी कि सीसीटीवी फुटेज हो या उसके मोबाइल फ़ोन की सीडीआर हो, इन सारी चीज़ों से टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन के ज़रिए वो हशमत के बारे में और ज़्यादा जानकारी जुटाने की कोशिश करेगी। इसी कड़ी में पुलिस ने सीडीआर भी निकलवाई और साथ में हशमत जिस वर्कशॉप में गया था उस इलाके का सीसीटीवी फुटेज भी पुलिस ने एक्सप्लोर करना, उसको सर्च करना शुरू किया। लेकिन अभी पुलिस इस कवायद में लगी थी, इस एक्सरसाइज में लगी हुई थी, तब तक पुलिस ने यह देखा कि हशमत के दोस्त शफीक का मोबाइल फ़ोन भी अचानक स्विच ऑफ हो गया और यह अपने आप में एक अजीब बात थी। जिस आदमी से कुछ देर पहले बातचीत हुई और जिस आदमी ने पुलिस को बताया कि उसका दोस्त कहाँ चला गया उसे नहीं पता, लेकिन वो सस्पेक्ट था। सस्पेक्ट इसलिए था कि आखिरी बार उसी से हशमत की मुलाकात हुई थी। तो ऐसे में जो आदमी ऑलरेडी पुलिस के अंडर स्कैनर था, पुलिस के रडार में था, उसने अपना मोबाइल फ़ोन अचानक से स्विच ऑफ कर लिया। अब यहाँ पुलिस का शक जो है उस पर और गहरा गया। पुलिस को लगने लगा कि हो ना हो शफीक नाम का ये जो आदमी है ये ज़रूर झूठ बोल रहा है और हशमत की गुमशुदगी के बारे में उसे ज़रूर कोई जानकारी है। अभी पुलिस उसके बारे में और ज़्यादा जानकारी जुटा ही रही थी। उसके घर पर पुलिस गई, तब तक पुलिस को ये पता चला कि अरे घर पर तो गए, पुलिस की टीम घर पर तो गई, लेकिन पुलिस ने यह देखा कि वो शफीक जो है वो मुंबई छोड़कर गायब हो चुका है। उसको पता चला कि शफीक अपने घर के लिए निकल चुका है, उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर के लिए निकल चुका है। अब पुलिस को जब ये बात पता चली तो उसका शक जो है एक तरह से यकीन में बदल गया। पहले तो आखिरी बार उसके वर्कशॉप में हशमत का देखा जाना, उसके बाद शकील का, शफीक का इस बात से मना करना और मना करने के बाद अपना मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ कर लेना, और तीसरी बात ये कि मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ करने के बाद मुंबई छोड़कर भाग जाना। तो ये सारी चीज़ें जो है वो शफीक के ऊपर शक को गहरा कर रही थी और इसी वजह से पुलिस ने अब शफीक को इंटरसेप्ट करने की प्लानिंग की और उसके मोबाइल को सर्विलांस पर लगा दिया। हालांकि मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ था, लेकिन इत्तेफाक से उसका मोबाइल फ़ोन मुंबई से सिद्धार्थनगर जाने के रास्ते में ऑन हुआ और उसका, उसकी जो लोकेशन पुलिस को पता चली वो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में पता चली। मुंबई पुलिस ने मध्य प्रदेश पुलिस की मदद ली और फौरन मध्य प्रदेश पुलिस की मदद से, रेलवे पुलिस की मदद से मुंबई पुलिस ने शफीक को भोपाल में ही ट्रेन से डिबोर्ड करवा लिया, उतरवा लिया। और इसके बाद मुंबई पुलिस की एक टीम उसे मुंबई लेकर आई और इस बार मुंबई पुलिस थोड़ी सख्ती के साथ उससे पूछताछ करने लगी। सख्ती करने की वजह मैंने आपको बता ही दी, तीन चार ऐसी वजहें थी जिसकी वजह से शफीक के ऊपर हशमत की गुमशुदगी को लेकर शक हो रहा था। अब जब सख्ती की तो शफीक ने थोड़ी हिला हवाली के बाद, थोड़ा और झूठ बोलने के बाद आखिरकार अपने दोस्त हशमत की गुमशुदगी के राज से पर्दा उठा दिया और उसने ये बताया कि उसने हशमत की हत्या कर दी है। उसने बताया कि उसने मांस काटने वाले एक बड़े से चाकू से हशमत के गले पर वार किया था और यह हत्या उसने 27 और 28 जून की दरमियानी रात को तकरीबन 2 बजे के आसपास की, यानी समझ लीजिए कि बकरीद से, बकरीद की जो सुबह होनी थी उससे कुछ देर पहले उसने हशमत की हत्या की। मांस काटने वाले एक बड़े से चाकू से उसका गला रेत दिया और गला रेतने के बाद उसकी लाश को तीन अलग-अलग टुकड़ों में बांधकर पॉलीथीन के पैकेट में पैक करके अलग-अलग जगहों पर ठिकाने लगा दिया। हत्या करने के बाद उसने अपने एक दोस्त से बात की और दोस्त से बात करने के बाद, यानी अगले दिन जिस रोज़ पूरी दुनिया बकरीद सेलिब्रेट कर रही थी, उस रोज़ ये शफीक जो है अपने दोस्त का कत्ल करने के बाद अपने एक जानकार या कह लें कि एक और दोस्त से बात की और बात करने के बाद उससे उसका मोटरसाइकिल कुछ घंटों के लिए बोरो किया और उसे ये कहानी सुनाई कि उसने अपने घर में कुर्बानी के लिए जो बकरा मंगवाया था वो बकरा जो है कुर्बानी से पहले ही मर गया, उसकी मौत हो गई। तो इसीलिए अब उस बकरे की लाश को वो निपटाना चाहता है, मतलब फेंकना चाहता है, ठिकाने लगाना चाहता है, तो इसीलिए उसको बाइक वो उधार दे दे कुछ देर के लिए। दोस्त को पता नहीं था कि बकरे के नाम पर वो किसी इंसान की लाश ठिकाने लगाने जा रहा है। दोस्त ने अपनी बाइक दे दी और शफीक जो है तब तक वो हशमत की लाश के टुकड़े कर चुका था और तीन अलग-अलग पॉलीथीन के पैकेट्स में हाथ, पैर, धड़ और सिर पैक कर चुका था और इन टुकड़ों को शफीक ने वहीं नवी मुंबई के चिंचपाड़ा इलाके में फेंका। चिंचपाड़ा इलाके में धड़ और हाथ पांव फेंके और उसका सिर जो है वो करांजदे एक इलाका है वहाँ पर फेंका। इस तरह से उसने तीन अलग-अलग किश्तों में या तीन अलग-अलग टुकड़ों में अपने दोस्त हशमत की लाश निपटा दी और बकरीद के दिन लाश निपटाने के बाद जब वो निश्चिंत हो गया तो फिर उसके बाद इत्तेफाक से पुलिस ने उससे पूछताछ की और कुछ ही देर में वो फिर मुंबई से फरार हो गया। लेकिन अब जब वो पकड़ा गया था तो उसने न सिर्फ अपने दोस्त का कत्ल करने की ये पूरी साजिश कबूल कर ली, बल्कि उसने ये भी बताया कि किस तरह से उसने अपने दोस्त की लाश को बकरीद का मरा हुआ बकरा बताकर अलग-अलग टुकड़ों में करके ठिकाने लगा दिया था। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर एक दोस्त ने अपने ही दोस्त के गले में बकरीद के मौके पर छुरा क्यों चला दिया, क्यों उसका गला काट दिया? तो इसके पीछे जो कहानी है वो बहुत दर्दनाक है। बहुत दर्दनाक इसलिए क्योंकि जिस हशमत की उसने हत्या की वो हशमत सिर्फ दोस्त नहीं बल्कि मुसीबत में उसका साथ देने वाला मददगार दोस्त था। इस हशमत ने एक बार तकरीबन 57,000 रुपीस शफीक को उधार दिए थे, जब शफीक को अपने कारोबार के सिलसिले में, अपने बिजनेस के सिलसिले में उन रुपयों की ज़रूरत थी। और इसके बाद हमने ऐसा देखा है कि बहुत सारे लोग रुपए पैसे लेकर जो है वो बदनीयत हो जाते हैं, नीयत से फिर जाते हैं। इत्तेफाक से शफीक भी उन्हीं लोगों में था और शफीक जो है अब ये रुपए हशमत को नहीं लौटा रहा था। हशमत रुपए पैसे मांगते मांगते हलकान हो गया, थक गया और एक वक्त ऐसा आया जब हशमत को लगा यार कि अब तो वो पैसे मुझे चाहिए ही चाहिए, क्योंकि अब मुझे बकरीद मनाने अपने घर जाना है। जब मैं अपने ही रुपए जो मैंने किसी की मदद के लिए दिए थे मुझे वो न मिल पाए और मैं पर त्यौहार के मौके पर घर भी ना जा पाऊँ, सेलिब्रेट भी ना कर पाऊँ, तो ऐसी मेहनत और ऐसी कमाई का क्या फ़ायदा। ऐसा ख्याल उसके मन में आया और उसने बकरीद से एक रोज़ पहले 27 जून को शफीक को अनगिनत बार कॉल किया, फ़ोन किया और बार-बार रुपए मांगता रहा। इस बात से शफीक जो है काफ़ी परेशान हो गया था और आखिरकार हशमत जो है शफीक से मिलने उसके वर्कशॉप चला गया 27 जून की रात को। और जब वो गया उसी वक्त उसने अपनी बीवी को वहाँ उत्तर प्रदेश में फ़ोन भी किया था और वीडियो कॉल पर बताया था कि मैं यहाँ आया हुआ हूँ शफीक के वर्कशॉप में। पूरी कहानी बेशक न बताई हो, लेकिन बताया था कि मैं यहाँ पर हूँ और मैं तैयारी कर रहा हूँ आने की और कल मैं फ़्लाइट लेकर पहुँचूंगा। लेकिन वहाँ पर हुआ ये कि शफीक जो है वो रुपए पैसे देने में तब भी आनाकानी कर रहा था। ये बड़ा गुस्से में आ गया हशमत। इसने उसे गालियां दी और गुस्से में आकर उसे एक घूंसा भी जड़ दिया। बस इतनी सी बात थी। उसने अपने वर्कशॉप में रखा हुआ एक बड़ा सा तेज़ धार चाकू निकाला और एक ही बार में अपने दोस्त, जिगरी दोस्त बल्कि मैं कहूँगा हशमत, उसका उसने गला काट दिया। और इस तरह से अपने वर्कशॉप में उसने हशमत की हत्या की और फिर उसकी लाश के तीन टुकड़े करके उसे ठिकाने लगा दिए। लेकिन एक वीडियो कॉल जो मौत से पहले आखिरी बार मरने वाले शख्स ने अपनी बीवी को की थी, उस वीडियो कॉल की बदौलत इस मामले में कातिल की पोल खुल गई। बाद में सीसीटीवी फुटेज और मोबाइल फ़ोन के डिटेल, ये सारी चीज़ें जो है सब्सटैंशिएट करने वाले एविडेंस यानी पूरी स्टोरी को सपोर्ट करने वाले सबूत के तौर पर पुलिस के हाथ लगे। और पुलिस ने 28 जून, 27 और 28 जून की दरमियानी रात को यह घटना हुई थी और समझ लीजिए कि 16 जुलाई के आसपास पुलिस ने इस मामले को पूरी तरह से सॉल्व कर लिया था। कातिल को तो खैर पहले ही पुलिस गिरफ्तार कर चुकी थी, लेकिन पूरी स्टोरी 16 जुलाई तक पुलिस ने रिवील भी कर दी, उसका खुलासा भी कर दिया। तो ये थी पूरी कहानी जो अपने आप में बहुत ही दर्दनाक और दुखद थी। हिंदी में दो कहावतें हैं, नेकी कर दरिया में डाल, और एक और थोड़ा हार्श है, नेकी कर जूते खा। तो ये दोनों कहावतें जो है इस वाक़े को सुनकर मुझे याद आती हैं, जिसमें जिस जिसका मतलब यह है कि अगर आप किसी का भला करते हैं तो बदले में आज के ज़माने में भलाई की उम्मीद नहीं होती, बल्कि आप जिसका भला करते हैं तो वो कहीं ना कहीं आपको नुकसान भी पहुंचाता है। इसी से जुड़ी एक और छोटी सी कहानी मुझे याद आ रही है। मुझे लगता है कि दो लाइन की कहानी आप लोगों को बता दूं। एक महापुरुष थे जो कहीं बैठे हुए थे और तभी उनके पास एक कोई आदमी दौड़ता भागता हुआ आया जो उन महापुरुष को जानता था और उनसे कहा कि स्वामी जी, आ, कोई फलां आदमी है, वो आपके बारे में बहुत भला बुरा बोल रहा है, गालियाँ निकाल रहा है आपके लिए। तो उन महापुरुष ने कहा कि एक बार पता करो कि वो आदमी कौन है, ज़रूर मैंने किसी ऐसे मौके पर उसकी कोई मदद की होगी। और जब वो आदमी जो शिकायत लेकर पहुंचा था, उसने जब उसके वेयर अबाउट्स के बारे में पता किया तो पता चला कि हाँ, उस आदमी की इन महापुरुष ने कभी किसी समय में बड़ी मदद की थी जब वो मुश्किल में था। तो वाकई ये दौर ऐसा है जहां आप उन्हीं लोगों के गुस्से और शिकायतों और आलोचनाओं का शिकार बनते हैं आप जिन लोगों की कभी मदद करते हैं। तो खैर, हमें इस दौर की ऐसी परिपाटी का हिस्सा नहीं बनना, बल्कि हमें जो हमारी मदद करते हैं हमें उनका एहसानमंद रहना है। मुझे लगता है कि ये सीख भी हमें इस कहानी से लेनी चाहिए। आइए अब कुछ कमेंट पढ़ते हैं। महमूद महमूद अजी के नाम से एक आईडी है, उन्होंने कमेंट किया है। विनय नासवाले जी का कमेंट है, जो मैंने प्रीवियस स्टोरी सुनाई थी उस पर जिन लोगों ने कमेंट किया है उसके बारे में मैं बता रहा हूँ। ए बी बी जी पप्पू जी ने कमेंट किया है। राजेंद्र पवार जी है। Always know your best, know the best, इस तरह से एक आईडी है, उन्होंने भी कमेंट किया, बहुत धन्यवाद आपका। शुभम भारद्वाज जी का कमेंट है, इन्होंने बड़ा दिलचस्प कमेंट किया है। इनका नाम तो शुभम भारद्वाज है, लेकिन गलती से कल मैंने इनका नाम शंभूनाथ पढ़ लिया था, तो इनको अपने एक पुराने टीचर की याद आ गई जिनका नाम शंभूनाथ था। तो खैर, उन्होंने ढेर सारी इमोजीज भेजी है और आ, अपना कमेंट भी किया है। उमेश भूइया जी झारखंड से हैं और मेरे ख्याल से बेंगलुरु में रहते हैं, उन्होंने भी कमेंट किया है, रेगुलर लिसनर है हमारे। सचिन पालनकर जी का कमेंट है। मामूनी बोरगोहा रेगुलर कमेंट करती है, बहुत स्वागत है आपका। बादशाह जी का कमेंट है। शम्स सर का ईमेल आईडी हमारे कोई दर्शक मांग रहे हैं। ईमेल आईडी तो बड़ा सिंपल है, हम सारे लोगों का शम्स सर का ईमेल आईडी है Shams dot Khan at Aaj Tak dot com. ये सिंपल सा ईमेल आईडी है, आप उनको मेल कर सकते हैं। रिजवान परवीन साहब का भी कमेंट है, उन्होंने आदाब Supratim भाई लिखा है, मेरी ओर से भी आदाब आप स्वीकार कीजिए भाई। और भाई या बहन मुझे नहीं पता, रिजवान, रिजवाना परवीन, तो अगर रिजवाना है तो मेरे ख्याल से आप जो हैं वो फीमेल हैं। तो एनीवे बहुत बहुत स्वागत आपका। सुखवीर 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 खाबरा जी, इन्होंने भी कमेंट किया है, बहुत स्वागत आपका। विनोद बीरखानी जी कमेंट करते हैं, इन्होंने बड़ा ही सरकास्टिक कमेंट किया है, सेकुलरिज्म जिंदाबाद लिखा है इस स्टोरी पर, हालांकि मुझे नहीं लगता कि उस स्टोरी से सेकुलरिज्म का कोई नाता रिश्ता रहा होगा। शमी अहमद साहब का भी कमेंट है, बहुत बहुत स्वागत आपका। शीर श्री राम श्री राम डिजिटल, इन्होंने भी कमेंट किया है। और कैंडी बेबे के नाम से एक आईडी है, उन्होंने भी अपनी बात रखी है। परूप श्रेष्ठा जी जर्मनी से हमें देखते हैं। कंचन सिंह का कमेंट है और फैसल मलिक का भी कमेंट है। विजेंद्र सिंह जी, स्टडी वर्ल्ड, मयंक का कमेंट है और मयंक ने बहुत लंबा चौड़ा कमेंट किया है। सुजाता सारा अब्राहम का कमेंट है और रोहित सिंह ने भी अपनी बात रखी है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सारे लोगों का कमेंट्स के लिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ इतने ही लोगों ने कमेंट किया है, और भी बहुत सारे लोगों ने अपनी बात रखी है। सारे लोगों के कमेंट्स यहाँ पर एट वन गो पढ़ना संभव नहीं है। आप सबसे गुजारिश है कि अपनी राय देते रहें, कमेंट करते रहें। मैं सारे कमेंट्स व्यक्तिगत रूप से पढ़ता हूँ और जितने लोगों का कमेंट यहाँ ऑन एयर पढ़ना संभव हो पाता है वो करता हूँ। तो फिलहाल मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।